हाई फ्रेंड्स जमीन एक्सपर्ट यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आप इस चैनल को लाइक सें सब्सक्राइब कर सकते हैं और कमेंट भी कर सकते हैं जो भी आपको इस इन्फरमेशन से बेनफेट होता है या कुछ भी क्वेस्टन आपको पूछना है तो बहु हम उसके पेपर शेक करते हैं और सारा कुछ शेक करने के बाद ही हम आपको एडवाइस करते हैं और इस समय अगर में आज की डेट में अभी सबसे जो हॉट प्रोजेक्ट इससे में चल रहा है पूरे देली एंसीयर में वह जेवर जेवर क्यों है इसके बहुत सारे से पहले मैं आपको जेवर की एक बार थोड़ी से हिस्ट्री आपको बताना चाहूंगा कि इतना जेवर फेमस क्यों हुआ इतनी सारी चीजें क्यों चल रही है वहाँ पे तो जेवर एक्चल में फर्स्ट नेम जब रिडूस हुआ था 2001 में उस समय जो CM थे UP के राजनाथ सं और उन्हें यह प्रपोज किया यहां पर बनाने का बट यह एरपोर्ट 72 किलोमेटर के रेंज में आ रहा था यह आपका इंद्रगादी एरपोर्ट के पास में था तो GMR जो वहां का में हैड है उसने इसको होल्ड पे करवा दिया और जो करेंट गौर्मेंट थी UP गौर्मे के रेंज में आता है क्योंकि जब GMR को यह पूरा एरपोर्ट का देखरेक दिया गया था कंस्ट्रक्शन के लिए तो यह उसके अंदर एक कंडिशन थी कि कोई भी एरपोर्ट इंटेशन एरपोर्ट 150 किलोमेटर के रेंज में नहीं बन सकता तो यह होल्ड पे चला गया उस से बहुत सारा बेनिफिट नहीं मल सकता था इसपेशली यूपी को तो उस पे बहुत जादा वर्क नहीं हो पाया तो अल्टिमेटली यह अगें प्रजेक्ट होल्ड पे चला गया और 2014 में जब वापस BJP के गवर्मेंट आती है योगी जी CM बनते हैं यूपी के तो यह इसने भी क्लेरंस चाहिए वह सारे क्लेरंस भी लेकर आते हैं जैसे क्लेरंस में मोका मिनिस्ट्री आप दो सिविल अवियेशन एमोडी यूनियन मिनिस्ट्री डिफेंस 2016 यह लेकर आए और इन्होंने एड़ा फॉर्म किया सो दैट की सारे कि सारे कि अमना एक्सप्रेस वे अब जैसे नहीं हो और जो प्रॉब विकास होना चाहिए भी और साथ से नहीं हुआ है इसकेन्ड यह है कि जहां पर भी एईरपोर्ट होता है उसके आसपास का एरिया बहुत तीज की से डवलब होता है उसका सबसे बड़ा एक्जांपल गुकाओं के आसपास का एरिया हो द्वारका हो गया महिपालपुर हो गया यह सारे लोकेशन बहुत अच्छे से डबलब हुए है और आज के डेट में जो महां का प्राइस का रेंज है अगर आप एक फ्लैट खरीदना चाहें या प्लॉट खरीदना चाहें तो बहुत ही ज्यादा पैसा आपको यह वहां पे ल प्रावधान है और यह जो पूरा एरपोर्ट है वो 2018 में 2019 में जुरिक इंटरनेशन एरपोर्ट कंपनी को कंस्ट्रक्शन के लिए सारा का सारा कॉंट्रक्ट दिया गया 21st November 2019 को और next month like September 1st week में योगी और और मोदी जी दोनों लोग इसका इनागरेशन करने वाले हैं और जो एरपोर्ट का पास का एरिया है सेवन गाहों थे वो सारे के सारे खाड़े जो एरपोर्ट अभी बन रहा है वो एसिया का नंबर वन और वर्ड का फॉर्ट सबसे बड़ा एरपोर्ट है टोटल एट इसलिए योगी गवर्मेंट ने 69 कंपनीज को जमीन भी अलॉट कर दी है लाइग रामदे हो गया बाबर आमदेयुका हो गया पतांजली वीबा हो गया बीमडबू हो गया बहुत सारी बड़ी-बड़ी कंपनीज को जमीन अलॉट किये गया है और आने वाले टाइम में यह माना जा रहा है कि यह next future city है गुडगाओं के बाद क्योंकि नक्रोण इनका इइन्फरा पर बहुत जाला ध्यान दिया जारा क्योंकि इंका comment UC這 ग्री सारा वर्क हो रहा है उसके लावा अगर हम बात करें की यहां पर हमें investment करना चाहिए ज़ाध करना क्या में अब्ल्कुल म कोटा पैसा चाहिए एक चोटा से एक्जामपल जो लोग ने 5 लाग रुपीज में द्वारकम इन्वेस्ट किया था प्लॉट लिया था फ्लैट लिया था आज की डेट में कम से मिनमम 1.25 करोड से उपर की प्रोपर्टी की कीमत है तो आप यहां पे इन्वेस्ट कर सकते हैं य पोड़ का 20grV का प्रजेक्ट है टीस गरूप उनका प्रजेक्ट है शुक्ठ टिक्क का है बहुत सारे कंप्यमपली का प्रजेक्ट हैं पर इっぴं चल रहे हैं परिचोक सेक्चुल में आपका आगरा का रूट स्टार्ट होता, 167 km का पूरा का पूरा स्ट्रेच है, पहले मतुरा आएगा, उसके बाद आपका आगरा आता है, तो जिरो पॉइंट से हम जब यमना एक्सप्रेस वे पे या ताज एक्सप्रेस वे पे हम जब चलते हैं, तो एप्रोक्स 25 km हम जब अपनी कार को रन कर लेते हैं, वहां पे ही फिल्म सिटी का आपको बोर्ड मिलेगा, जो फिल्म सिटी अभी परपोजड है और आने वाली है, रही बाद जमीन का जमीन का अलोकेशन अल्री हो चुका है फिल्म सिटी के लिए, बस दो किल्मेटर आगे चलेंगे, तो आपको एक बहुत साब बहुत बढ़ा नरडा इंटरनेशनल एरपोर्ट का, जेवर इंटरनेशनल एरपोर्ट का आपको बोर्ड दिखेगा, कि यहा पहले दो रणवे के साथ इन बड़े डवलपर के अलावा यहां पे और भी प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं जो प्राइवेट डवलपर के और में भी हैं लाइक जो प्लोटिंग का में प्रोजेक्ट है तो इसमें अगर मैं बात करूं कुछ ऐसे हैं जो अलड़ी वर्क कर रहे ह हैं लाइक हरी तोमस बहुत ही प्रीमिर प्रोड़क्ट है इनके पास उसके लावाए एरो क्लासिक सिटी है उसके लावाए इस बिल्ड़र है यह लगवे कंपनी है जहां जहां पर यह प्रोजेक्ट अभी प्लोटिंग की भी चल रही है जो आपको एरपो क्रॉस करेंगे उसके बाद आपको यह सारे के सारे प्रोजेक्ट देखेंगे रेट बहुत ही जैन्मिन है यहां पर अब ही अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो यह मान कि चलिए कि लगवग 5 साल तक अगर आप कोल्ड करते हैं 5-7 साल तक तो आराम से इसका 6-7 गुना कीमत पहुंच जाए होगा तो जगह चाहिए होता तो घर चाहिए होता है और घर चाहिए होगा तो यह प्लॉट्स में जव भी खर वर बनाएगा और करेंगा तो उसको खाँ हो गाई होगा तो यह सारे बहुत सारे रीजन हैं यहां पर इंवेस्ट करने के लिए और एयरपोर्ट की डिटेल्स है रगलर बेसिज पर हम आपको अप्डेट्स लेके आते रहेंगे यह भी बेसिक डिटेल्स हम जिए वरका लेका हैं कुछ इस्पेसिक प्रोडक्ट भी ले झाल